प्यारे दोस्तों नमस्कार। आज हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं, जो कि है चुनाव सुधार वर्तमान आवश्यकता। यानी कि भारत में इस टॉपिक पर हम देखेंगे कि आज तक कौन-कौन से चुनाव सुधार किए जा चुके हैं और किन-किन चुनाव सुधार की आवश्यकता अभी है। इसके अतिरिक्त कौन-कौन सी चुनाव सुधार समितियाँ आज तक बनी है, भूमिका की, यानी कि चुनाव सुधार जरूरी क्यों है। और आपने देखा भी होगा वर्तमान में अगर कोई भी चुनौती हमारे सम्मुख, देश के सम्मुख आती है या कोई दुर कोई कोई भी समस्या आती है तो उसके लिए हम क्या है, अपनी राजनीतिक प्रणाली को दोष देते हैं। किंतु हम यह नहीं सोचते कि कोई भी राजनीतिक प्रणाली है वो वहाँ रहने वाले मनुष्यों के आधार पर ही काम करती है। यानी कि जैसा किसी देश की जनता अपनी राजनीतिक प्रणाली को बनाना चाहती है वैसी ही वो बनती है, उसकी जनता पर निर्भर करता है। भले हमको लगता हो कि हमारे हाथ में कुछ नहीं है, पर वहाँ की जनता पर ही वो निर्भर करता है। जानकारों की माने तो इस समस्या में समाज की भी स्पष्ट भागीदारी है। हमारी राजनीतिक प्रणाली का व्यवहार समाज के प्रति उनकी प्रतिक्रिया है। इस राजनीतिक प्रणाली को सुधारने के लिए और समाज और उसके तंत्रों में सुधार की आवश्यकता है। यहीं से चुनावी सुधार महत्वपूर्ण हो जाते हैं। भारत जैसे जीवंत लोकतंत्र में यह आवश्यक है कि देश में सुशासन के लिए सबसे अच्छे नागरिकों को जनप्रतिनिधियों के रूप में चुना जाए। ये भी एक चुनाव सुधार की आवश्यकता है। इससे जनजीवन में नैतिक मूल्यों को बढ़ावा मिलता है, साथ ही ऐसे उम्मीदवारों की संख्या भी बढ़ती है जो सकारात्मक वोट के आधार पर चुनाव जीतते हैं। लोकतंत्र की इस प्रणाली में मतदाता को उम्मीदवार चुनने या अस्वीकार करने का अवसर मजबूर करे। कोई भी लोकतंत्र इस अवस्था पर काम करता है कि चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष होंगे। यह चुनाव प्रक्रिया ही है जो चुने गए लोगों को गुणवत्ता और उनके प्रदर्शन के माध्यम से हमारे लोकतंत्र को प्रभावी बनाती है। यानी कि चुनाव का एक महत्वपूर्ण रोल आपकी राजनीतिक प्रणाली में होता है।
चुनाव भ्रष्ट होंगे तो आप क्या है, जनता को भी भ्रष्ट बनाएँगे, राजनेताओं को भी भ्रष्ट बनाएँगे। चुनाव में भ्रष्टाचार नहीं होगा तो आप एक प्रणाली को क्या करेंगे, गठन करेंगे। क्योंकि भ्रष्टाचार आता कहाँ से है? भ्रष्टाचार जहाँ से भी आए, पर आप देखते होंगे कि चुनाव के दौरान भ्रष्टाचार, हिंसा, द्वेष, विद्वेष, ये सारी भावनाएँ व्यक्तियों के भीतर हमको ज़्यादा देखने को मिलती है। अपराध, हिंसाएँ, ये सारे अधिक देखने को मिलते हैं। तो ये क्या है, भारतीय चुनाव प्रणाली के बहुत से दोष हैं। तो उन्हीं पर हम बात करेंगे। चुनाव सुधार की सबसे पहली बात आती है कि आवश्यकता क्यों है, क्यों हमें चुनाव सुधार की आवश्यकता है। तो पहला कारण है राजनीति के जटिल आंतरिक चरित्र और गठबंधन की अंतहीन संभावनाओं के चलते भारत के चुनाव का अनुमान लगाना बेहद कठिन है। भारत के मतदाता संसद या लोकसभा के 543 सदस्यीय निचले सदन के लिए सांसदों का चुनाव करते हैं। क्षेत्र के हिसाब से दुनिया के सातवें बड़े और दूसरे स, दूसरे सबसे अधिक आबादी वाले देश में चुनाव कराना बेहद जटिल कार्य है, क्योंकि और इसलिए इस जटिल कार्य को सरल बनाने के लिए चुनाव में सुधार की आवश्यकता है। दूसरा, निर्वाचन अधिकारियों पर अनुचित रूप से राजनीतिक दबाव डाले जाते हैं, फलस्वरूप वे निष्पक्ष रूप से अपना कार्य नहीं कर पाते हैं, इसलिए चुनाव सुधार की आवश्यकता है। भारतीय चुनाव में सत्तारूढ़ दल द्वारा सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग आम बात है। दलीय लाभों के लिए प्रशासनिक तंत्र के दुरुपयोग के विरुद्ध विपक्षी दल हमेशा आवाज़ उठाते रहे हैं, परंतु दुर्भाग्य की बात है कि जब भी विपक्षी दल सत्तारूढ़ हुआ हो तो वह भी इस इन दोषों से मुक्त नहीं हो पाया है। यानी कि विपक्ष जब विपक्ष में होता है तो सत्तारूढ़ दल की बुराइयों को अवश्य गिनाता है, किंतु जब वो सत्ता प्राप्त करता है तो उन बुराइयों बुराइयों में खुद और स्वतः ही संलिप्त हो जाता है। आपने देखा होगा कि जब पेट्रोल के दाम 45-50 को छू रहे थे आज से छः वर्ष पूर्व, तो कहा जा रहा था कि पेट्रोल महँगा हो गया है, कैसे आप अपनी सरकार को चेंज करेंगे और पेट्रोल को सस्ता कराएँगे। और आज पेट्रोल के दाम नब्बे सौ को छू रहे हैं, तो फिर क्या है, वही व्यक्ति जो उस समय कह रहा था या कह रहे थे कि पेट्रोल के दाम महँगे हो गए हैं, आज वो कहते हुए मिलते हैं कि आखिर देश किसका है। तो यानी कि आप अपनी ही बातों को क्या है, बदल देते हैं।
आपके पक्ष में है तो उसके पक्ष में बोलिए, आपके विपक्ष में है। कुल कहने का मतलब है जब सत्ता पर पहुँच जाते हैं तो आपको नीचे जो गरीब वंचित लोग हैं उनको न, उनका नज़र, वो लोग नज़र नहीं आते हैं। ऐसी क्या है, ये एक भयानक स्थिति है, किंतु है। उसके पश्चात भारतीय चुनाव में सत्तारूढ़ दल द्वारा सरकारी मशीनरी का, ये मैं बता चुका हूँ आपको। भारतीय चुनाव प्रणाली की सबसे बड़ी खामी यह है कि चुनाव से पूर्व तक मतदाता सूची अपूर्ण रहती है। परिणाम स्वरूप अनेक नागरिक अपने मताधिकार का प्रयोग करने से वंचित रह जाते हैं। यह भी भारतीय निर्वाचन प्रणाली की बहुत बड़ी खामी है, क्योंकि बहुत बड़ा देश है और इसलिए बहुत से लोग क्या है, कहीं स्थानों पर रहते हैं, इसलिए जो निर्वाचन या मतदाता सूची होती है वो क्या है, पूर्ण नहीं बन पाती है। और जब चुनाव होते हैं तो आपने कई लोगों को सुना होगा कि मेरा नाम वोटर लिस्ट में नहीं है। तो यह भी क्या है, एक बहुत बड़ी खामी कह सकते हैं चुनाव आयोग की, या फिर भारतीय चुनाव के, भारतीय चुनाव प्रणाली के सम्मुख एक बहुत बड़ी चुनौती इसे कहा जा सकता है। निर्दलीय उम्मीदवारों की संख्या में बहुलता भी चुनाव प्रणाली की एक बड़ी समस्या है। प्रायः निर्दलीय उम्मीदवारों का प्रयोग वोट काटने के लिए किया जाने लगा है। तो इस पर मैं कल काफ़ी चर्चा कर चुका था इन सभी बिंदुओं पर, इसलिए मुझे आज इस पर ज़्यादा बताने की आवश्यकता मुझे नहीं लगती। नेक्स्ट है, इसके अतिरिक्त जाली व फर्जी मतदान की बढ़ती प्रवृत्ति, निर्वाचन आयोग के पास अपने स्वतंत्र कर्मचारी न होना, डाक द्वारा प्राप्त होने वाले मतों के संदर्भ में पर्याप्त, इसमें मैं आपको निर्वाचन आयोग के पास अपने स्वतंत्र कर्मचारी न होना, इसको मैं बता देता हूँ। जो निर्वाचन आयोग है उसके पास आपने देखा होगा जब वोटिंग का टाइम होता है तो आपके टीचर्स, आपके विभिन्न कर्मचारी, विभिन्न विभागों के कर्मचारी क्या है, वोटिंग का कार्य करने जाते हैं। पुलिस बल वोटिंग का कार्य करने जा, वोटिंग यानी कि वोटिंग में उनकी ड्यूटी लगती है। तो यानी कि निर्वाचन आयोग के पास अपने स्वतंत्र कर्मचारी नहीं होते हैं, बल्कि वो क्या है, सिर्फ चुनाव के समय अन्य विभागों के कर्मचारियों को लेकर, कार्यपालिका के कर्मचारियों को लेकर अपना काम चलाता है। जिससे क्या है, वैसे कहीं ना कहीं सही भी है कि निर्वाचन आयोग बाकी समय उन कर्मचारियों को वेतन कहाँ से देगा, पर कुछ संख्या में निर्वाचन आयोग के पास अपने अधिकारी होने चाहिए जो कि नहीं होते हैं, तो यह भी एक दोष है। अब बात आती है जो स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव है, यानी कि जो भ्रष्टाचार मुक्त चुनाव है, उनको कौन-कौन से ऐसे कारण हैं जो प्रभावित करते हैं, यानी कि ये भी भारतीय निर्वाचन प्रणाली के दोष हैं। पहला, प्राय उम्मीदवार अपने आपराधिक रिकॉर्ड का ब्यौरा नहीं देते हैं। वे अपनी संपत्ति, देनदारियों, आय तथा शैक्षिक योग्यता का विवरण भी नहीं देते हैं। ये एक परेशानी है जिससे चुनाव क्या है, निष्पक्ष नहीं हो पाता। दूसरा, चुनाव में धन की बढ़ती भूमिका हमारी चुनावी व्यवस्था का गंभीर दोष है। चुनाव में पैसा पानी की तरह बहाया जाता है। अत्यधिक चुनावी व्यय के कारण सामान्य व्यक्ति निर्वाचन की प्रक्रिया से कोसों दूर रह जाता है। पिछले कुछ वर्षों में कानून सम्मत और खर्च किया है चुनाव के दौरान, किंतु असलियत जो होती है वो कुछ और होती है, जिससे निष्पक्ष चुनाव नहीं हो पाते। चुनाव जीतने के लिए उम्मीदवार बाहुबल का प्रयोग करते हैं। हिंसा, धमकी, बूथ कैप्चरिंग बाहुबल की बड़ी भूमिका इसमें होती है। यह समस्या पहले अमूमन देश के उत्तरी भागों में हुआ करती थी, पर अब आ क्या है, धीरे धीरे बाकी प्रांतों में भी फैल रही है। वैसे अब इस पर धीरे धीरे काबू पा लिया गया है। जो नक्सली और आतंकवादी क्षेत्र हैं, सिर्फ वहीं ये घटना अधिक देखने को मिलती है। अपराधी व्यक्ति अपना रसूख और जनता में पैठ बनाने के लिए राजनीति में प्रवेश करते हैं और पुरजोर कोशिश करते हैं कि उनके खिलाफ मामलों को समाप्त कर दिया जाए या उन पर कार्रवाई न की जाए। तो यानी कि निष्पक्ष चुनाव को प्रभावित करने में अपराधी किस्म के या अपराधी, क्योंकि भारतीय न्यायिक व्यवस्था या भारतीय न्यायपालिका की स्थिति यह है कि आज आप अपराध करें, आपको तीस साल बाद जाकर क्या है, उस अपराधी को कहीं ना कहीं न्यायालय सिद्ध कर पाता है कि इसने अपराध किया है। वह भी क्या है, ज़रूरी नहीं है कि सही हो गलत हो। हो सकता कई बार स्थितियाँ ये होती है कि तीस साल तक वो अपराधी अपने प्राण छोड़ त्याग चुका होता है, या अगर आज कोई अपराध होता है और उसका न्याय समय से न मिले तो वो न्याय न्याय कहला, न्याय नहीं कहलाता है। तो भारतीय जो कानूनी व्यवस्था है, न्यायपालिका व्यवस्था है, उसको कई बार विद्वानों ने अपराधियों का शरणागत या अपराधियों के पनाहगार इस प्रकार की संज्ञा भी दी है। तो इसलिए उस न्यायिक व्यवस्था का लाभ उठाते हुए।
अपराधी प्रवृत्ति के लोग कानून बनाने वाली संस्था में पहुंचेंगे तो वो कैसे कानून बनाएँगे जिससे अपराधियों को क्या है, मदद मिले, क्योंकि वो स्वयं अपराधी है, अपनी मदद के लिए कानून बनाएँगे। तो यह भी क्या है, एक भयावह स्थिति है और इसमें बदलाव की आवश्यकता संभव, बदलाव किया जाना चाहिए। उसके पश्चात जाति आधारित राजनीति देश की बुनियाद और एकता पर प्रहार कर रही है और आज जाति चुनाव जीतने में एक प्रमुख कारक बनी हुई है। यह कुल मिलाकर मैं इसे सीधा कहें, जातिवाद और क्षेत्रवाद ने भी क्या है, निष्पक्ष चुनाव को प्रभावित किया है। सांप्रदायिकता, धार्मिक कट्टरवाद, इसने भी क्या है, निष्पक्ष चुनाव को प्रभावित किया है और कहीं जगह हिंसा, आंदोलन इनको जन्म दिया है। अब बात आती है सीधा सीधा चुनाव सुधार से संबंधित समितियाँ एवं आयोग की। अभी तक हमने जो भी बात की वो भारतीय चुनाव प्रणाली की जो दोष कह सकते हैं या जो भारतीय चुनाव प्रणाली के सम्मुख चुनौतियाँ हैं वो कह सकते हैं, वो था। अब हम देखते हैं कि आखिर अब तक भारतीय चुनाव प्रणाली में कौन-कौन से चुनाव सुधार किए गए हैं और किन-किन समितियों के माध्यम से किए गए हैं। कई बार ये पूछ लिया जाता है कि चुनाव सुधार से संबंधित समितियाँ और आयोग कौन-कौन से हैं भारतीय भारतीय इतिहास में। तो आपको ध्यान रखना है, तारकुंडे समिति वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर पिचहत्तर में निर्मित हुई थी। चुनाव सुधार पर दिनेश गोस्वामी समिति वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में गठित हुई थी। राजनीति के अपराधीकरण पर वोहरा समिति वर्ष उन्नीस सौ तिरानबे में गठित हुई थी। चुनावों में राज्य की रिपोर्ट जो कि उन्नीस सौ निन्यानवे में है और चुनाव सुधारों पर चुनाव आयोग की रिपोर्ट वर्ष 2004 में है। इसके अतिरिक्त शासन में नैतिकता पर वीरप्पा मोइली समिति वर्ष 2007 और चुनाव कानूनों और चुनाव सुधार पर तनखा समिति वर्ष 2010। जो ये समितियाँ हैं, आयोग हैं, इनकी अनुशंसाओं के आधार पर चुनाव प्रणाली, चुनाव मशीनरी और चुनाव प्रक्रिया में कई प्रकार के सुधार किए गए हैं। निम्नलिखित दो कालखंडों में बांटकर इनका अध्ययन हम करते हैं। दो कालखंड यानी कि 2000 पूर्व से 2000 से वर्ष 2000 से पूर्व कौन-कौन से सुधार किए गए हैं और वर्ष 2000 के पश्चात कौन-कौन से सुधार किए गए हैं। तो पहले देखते हैं वर्ष 2000 से पूर्व के चुनाव सुधार।
संविधान के इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम 1989 के तहत अनुच्छेद 326 में संशोधन करके मतदान की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई थी। यह एक बहुत बड़ा चुनाव सुधार था। दूसरा, चुनाव कार्यों में लगे अधिकारी कर्मचारियों को चुनाव की अवधि के दौरान चुनाव आयोग के प्रति नियुक्ति पर माना जाएगा, यानी कि वो चुनाव आयोग के अधीन कार्य करेंगे। यह भी चुनाव सुधार किया गया 2000 से पूर्व। इस अवधि में ये कर्मी चुनाव आयोग के नियंत्रण में रहेंगे। नामांकन पत्रों को लेकर प्रस्तावकों की संख्या में 10 फीसदी का इजाफा किया गया। राष्ट्रीय सम्मान अधिनियम वर्ष 1971 का अपमान करने पर छः साल तक चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगाना। इसके अतिरिक्त स्थगित न होना। पहले स्थिति क्या होती थी कि कोई व्यक्ति दो से अधिक निर्वाचन क्षेत्रों से भी क्या है चुनाव लड़ सकता था, जिससे एक ही व्यक्ति क्या है कई निर्वाचन क्षेत्रों में अपना चुनाव पर्चा भरता था, जिससे क्या है सरकारी कागज और मशीनरी इसका अत्यधिक प्रयोग होता था और जो निर्वाचन में प्रतिनिधियों की संख्या है वह बढ़ती थी निर्वाचन। और इसके अतिरिक्त उम्मीदवारों की मौत पर चुनाव स्थगित होना। पहले क्या था, कोई भी उम्मीदवार अगर उसकी मौत हो जाती थी चुनाव प्रचार के दौरान तो चुनाव को स्थगित कर दिया जाता था, किंतु अब स्थिति यह है कि केवल और केवल राष्ट्रीय दल और राज्य स्तरीय मान्यता प्राप्त दल जो होंगे उनके कैंडिडेट अगर उनकी मौत होती है तो चुनाव को स्थगित किया जाता है और वह अन्यथा नहीं। तो ये भी क्या है, चुनाव सुधार किए गए हैं वर्ष 2000 से पूर्व। इसके अतिरिक्त इस चरण में अब तक के सबसे बड़े चुनाव सुधारों में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम का प्रचलन में आना शामिल है। इसका लक्ष्य चुनावी प्रक्रिया को निष्पक्ष, सटीक और पारदर्शी बनाना है, जिससे प्राप्त परिणामों को स्वतंत्र रूप से सत्यापित किया जा सके। अब ईवीएम जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है और आज स्थितियाँ ये है कि इलेक्ट्रॉनिक में भी क्या है, सॉफ्टवेयर के माध्यम से छेड़छाड़ की संभावनाएँ रहती है, किंतु फिर भी जो वैलिड पद्धति थी और जो अन्य प्रकार की पद्धतियाँ थी उनके आधार पर जो ईवीएम मशीन है वो काफ़ी सुरक्षित होती है चुनाव कराने के संदर्भ में और काफ़ी निष्पक्ष होती है।
अब ईवीएम के साथ आपने देखा होगा कि एक और मशीन का प्रयोग किया जा रहा है, मैं नाम मिस कर रहा हूँ, जिसके माध्यम से क्या है, आपने किसको वोट दिया है वो रसीद भी आपको, वो टिक भी आपको दिख जाता है और कहीं ना कहीं आप निश्चिंत रहते हैं कि आपका वोट उसी व्यक्ति को दिया गया है जिसको कि आपने वोट दिया है। इसके अतिरिक्त 2000 से पूर्व अन्य कुछ सुधार किए गए थे, जैसे सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बंगलुरु और electronics corporation of India limited Hyderabad के हैदराबाद के सहयोग से भारत के चुनाव आयोग द्वारा ईवीएम को तैयार किया गया था। तो ईवीएम कई बार प्रश्न पूछ लिया जाता है एक नंबर पे कि ईवीएम को किसके माध्यम से तैयार किया था। ईवीएम का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। तो भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बंगलुरु और electronics corporation of India limited Hyderabad, इन दोनों के सहयोग से ईवीएम का क्या है, तैयार किया गया था। इसके अतिरिक्त दिसंबर 1988 में संसद द्वारा कानून में संशोधन किया गया और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन, जो उन्नीस सौ इक्यावन में एक नई धारा जोड़ी गई जिसमें आयोग को ईवीएम मशीनों के उपयोग का अधिकार दिया गया। तो यानी कि ईवीएम का जो शुरुआत है वो वर्ष 1988 में संशोधन के माध्यम से और सबसे वर्ष 1999 में गोवा विधानसभा चुनाव में सबसे पहली बार ईवीएम को पूरे राज्य में प्रयोग किया गया था। सबसे पहली बार वर्ष 1999 में ईवीएम का प्रयोग हुआ था। ये कई बार पूछ लिया जाता है ऑप्शनल क्वेश्चन में, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। चुनाव के दौरान किया गया था प्रयोग के तौर पर, और उसका वास्तविक प्रयोग क्या है, वर्ष 1999 में गोवा से प्रारंभ हुआ था। अब बात आती है वर्ष 2000 के पश्चात कौन-कौन से चुनाव सुधार किए गए हैं। तो पहला है एग्जिट पोल पर प्रतिबंध। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत चुनाव आयोग ने मतदान की शुरुआत होने से लेकर मतदान समाप्त होने के आधे घंटे बाद तक एग्जिट पोल पर प्रतिबंध कर दिया गया है। एग्जिट पोल। दूसरा, अब एग्जिट पोल क्या है, इस पर मैं आपको एक अलग से वीडियो बना दूंगा एग्जिट पोल और इसके अलावा प्री पोल, पास्ट पोल, ये सब है, इस पर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा आपको। एग्जिट पोल मतलब होता है एग्जिट, यानी कि जब वोट करते ही व्यक्ति बाहर आ रहा है तो उसकी क्या राय है, तो उस पर उसको एग्जिट पोल कहते हैं। यानी कि आप वोट देकर बाहर आ रहे हैं, आपसे कुछ व्यक्ति पूछ लेते हैं कि आपने किसको वोट दिया या क्या स्थिति लग रही है, और उस आधार पर सर्वे के माध्यम से जो रिजल्ट बनाए जाते हैं उनको एग्जिट पोल कहते हैं। मैंने आपको बताया exit poll, pre poll, post poll, इस पर मैं एक अलग से वीडियो बनाकर आपको समझा दूँगा। दूसरा है लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में चुनाव के दौरान एग्जिट पोल के परिणाम प्रकाशित करने पर दो वर्ष का कारावास या जुर्माना अथवा दोनों की सजा का प्रावधान किया गया है। तो यह 2000 के बाद एक महत्वपूर्ण सुधार है। दूसरा है चुनावी खर्च पर सीलिंग, यानी कि चुनाव खर्च पर रोक। तो लोकसभा सीट के लिए चुनावी खर्च की सीमा को बढ़ाकर बड़े राज्यों में 70 लाख और छोटे राज्यों में 28 लाख रुपए तक सीमित कर दिया गया है लोकसभा के लिए। अगर कोई व्यक्ति ऐसी सेवा में है कि वह अपने घर निवास पर जाकर वोटिंग नहीं कर सकता है तो पहले वो वोट से वंचित रह जाता था। जैसे सेना है, पुलिस है, ये लोग वोटिंग से वंचित रह जाते थे। तो किंतु अब पोस्टल बैलेट के माध्यम से जब मतदान की व्यवस्था की गई है और सरकारी कर्मचारियों को इसका अपने वोट देने का लाभ मिल पाता है। सरकारी कर्मचारियों और समस्त बलों को चुनाव आयोग की सहमति के बाद वो पोस्टल बैलेट के माध्यम से मतदान करने की अनुमति है। विदेश में रहने वाले ऐसे भारतीय नागरिकों को मतदान का अधिकार है जिन्होंने किसी अन्य देश की नागरिकता हासिल नहीं की है और उनका नाम किसी भी निर्वाचन क्षेत्र की मतदाता सूची में दर्ज है। तो ये वैदेशिक व्यक्तियों को भी जो पढ़ने के लिए, जॉब के लिए बाहर गए हैं, उन्हें भी मतदान का अधिकार है। जागरूकता और प्रसार तो आप देखते ही होंगे, चुनाव आयोग या निर्वाचन आयोग प्रतिवर्ष बहुत अधिक खर्च क्या है, चुनाव चुनाव के प्रति जागरूकता या जन जागरूकता बढ़ाने के लिए करता है। आपने विभिन्न रैलियों को, विभिन्न नुक्कड़ नाटकों को होते हुए देखा होगा और प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में चुनाव आयोग ने घोषित किया है और यह सिलसिला वर्ष 2011 से चल रहा है। तो इन जो ये 2011 और 25 जनवरी, इन सब एक एक नंबर के हिसाब से भी आप अपने क्वेश्चंस को तैयार करिए और इस प्रकार के क्वेश्चंस ही ऑप्शनल क्वेश्चन में पूछे जाते हैं क्योंकि जल्द ही आपके एग्जाम हो सकते हैं, तो अपने आप को प्रिपेयर्ड रहिए। बीस हज़ार रुपये से अधिक राजनीतिक चंदे की जानकारी चुनाव आयोग को देना, यानी कि अगर कोई दल राजनीतिक चंदा इकट्ठा कर रहा है तो बीस हज़ार से अधिक।
नन ऑफ दी अबव का जो प्रयोग है चुनाव में उसका अधिकार दिया गया है। भले ही नोटा आज एक ऐसी स्थिति है कि अगर नोटा सबसे अधिक मत प्राप्त करता है तो क्या है, जो दूसरे नंबर का व्यक्ति है उसको विजयी घोषित कर दिया जाता है। यानी कि नोटा आपको दिया तो है किंतु उसकी जो शक्तियाँ हैं वो नोटा को नहीं दी है, और इस कारण इसका बहुत कम प्रयोग अभी भी हम देखते हैं। बहुत अधिक प्रयोग हो रहा है, फिर भी जब उसकी शक्ति ही नहीं है तो उसका लोग कम प्रयोग करते हैं। जब उसको शक्तियाँ दी जाएगी तो उसका लोग अधिक प्रयोग करेंगे और इसमें और सुधार की आवश्यकता हमें लगती है। तो वर्ष 2013 से नोटा व्यवस्था लागू की गई थी, इसको आप ध्यान रखेंगे। मतदाता को किसी भी उम्मीदवार के पक्ष में वोट नहीं देने और मतदाता की पसंद को रिकॉर्ड करने का विकल्प देता है। यानी कि आप जो जितने भी कैंडिडेट हैं उनमें से जब किसी से भी आप खुश नहीं हैं, किसी को भी वोट नहीं देना चाहते हैं तो नोटा दबा सकते हैं। मतदाता निरीक्षण पेपर ऑडिट ट्रायल यह ईवीएम से जुड़ी एक स्वतंत्र प्रणाली है जो मतदाताओं को अनुमति देती है कि वे यह सत्यापित कर सके कि उनका मत उक्त उम्मीदवार को पड़ा है जिसके पक्ष में उन्होंने मत डाला है। निरीक्षण पेपर ऑडिट ट्रायल, तो जब एक मैंने जैसा अभी बताया था उस मशीन का नाम मिस, मिस कर रहा हूँ, पर मतदाता निरीक्षण पेपर ऑडिट ट्रायल इसमें कहा है। जब मतदाता का वोट पड़ता है तो एक मुद्रित पर्ची निकलती है जिस पर उस उम्मीदवार का नाम रहता है जिसे मत दिया गया है। और अंत में है तकनीकी का प्रयोग। निर्वाचकों के लिए कंप्यूटरीकृत डेटाबेस का निर्माण, व्यापक मतदाता प्रक्रिया का वीडियो रिकॉर्डिंग करना, ये सब क्या है भारतीय निर्वाचन प्रणाली में अब तक के जो सुधार किए गए हैं उसका ब्यौरा है। इसके अतिरिक्त आयोग ने ऑनलाइन संचार यानी कॉमेट नाम की एक प्रणाली विकसित की है जिससे चुनाव के दिन प्रत्येक मतदाता केंद्र की निगरानी, निगरानी करना भी संभव हो पाया है। तो आपने देखा होगा कि वर्ष लगभग उन्नीस सौ सत्तर बहत्तर से ही क्या है, भारतीय निर्वाचन आयोग चुनाव में सुधार करता रहा है और आज वर्ष 2021 आते आते तक भी वो चुनाव प्रणाली में सुधार करता जा रहा है। जैसे जैसे चुनाव प्रणाली को सुदृढ़ बनाएगा वैसे वैसे देश का लोकतंत्र सुदृढ़ होगा, ऐसी हम कामना कर सकते हैं। मुझे आशा और उम्मीद है कि जिन विषयों पर हमने बात की होगी वो आपके, आपको समझ आई होगी। अगर कोई बिंदु है जो आपको समझ ना आया है तो अवश्य कमेंट करें। आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।